किसान आंदोलन के चलते हरियाणा और पंजाब की सीमा पर 3 दिनों से बवाल मचा हुआ है। आंदोलनकारियों ने शंभू बॉर्डर पर डेरा डाल रखा है और दिल्ली जाने की कोशिश में है। वहीं हरियाणा पुलिस उन्हें वहीं रोकने में जुटी हुई है। पंजाब की कई जगहों पर किसानों ने Rail Roko अभियान भी शुरू कर दिया है। इसी बीच Samyukta Kisan Morcha और कई मजदूर यूनियनों ने 16 फरवरी को ग्रामीण Bharat Bandh का आह्वान किया है। किसानों की एमएसपी पर गारंटी की मांग को लेकर दबाव बढ़ाने के लिए ये फैसला लिया गया। Samyukta Kisan Morcha ने देश के तमाम किसान संगठनों से भी साथ आने की अपील की है। Samyukta Kisan Morcha के नेताओं का कहना है कि ये Bharat Bandh सुबह 6 बजे से शुरू हो जाएगा और शाम तक चलेगा। किसानों का कहना है कि इस दौरान ग्रामीण इलाकों में परिवहन, कृषि गतिविधियां, मनरेगा के तहत काम, निजी दफ्तर, गांव की दुकानें बंद रहेंगी। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में औद्योगिक गतिविधियों को भी बंद रखा जाएगा। हालांकि इस ग्रामीण Bharat Bandh से एम्बुलेंस के संचालन, अखबार वितरण, शादी, मेडिकल दुकानें और परीक्षा देने जा रहे छात्र प्रभावित नहीं होंगे, उन्हें नहीं रोका जाएगा।
संयुक्त किसान मोर्चे की वो है बातचीत, ये तो पूरा Bharat Bandh की वो है, इसमें तो अकेले संगठन की तो किसी की कुछ नहीं, SKM का ही वो है। और हम तो यही कहे बस शांति का तरीका तो हो जाए, किसी को कोई परेशानी भी ना हो, एक बंद रहे भाई, बंद है जगह जगह जहाँ से भी हुआ तो 2 घंटे का ही कहा हमने, तो भाई 2 घंटे का रखो, ठीक है, कोई ज्यादा वो कर दे तो वो नहीं चाहता, और किसी को कोई परेशानी ना हो, कुछ ना हो।
अच्छा, हरियाणा पंजाब के किसान भी जा रहे हैं दिल्ली, उग्र हो रहे हैं, तो क्या आपका कोई अलग प्लान होगा या उन्हीं के साथ आप?
नहीं है इसमें क्या है, परसों को 17 तारीख की वह है सिसोली वो मासिक पंचायत है, तो उसमें निर्णय लिया जाएगा। और शायद वार्ता चल रही चंडीगढ़ में आज 5 बजे की वह है बात, उसमें सबकी निगाह उस पर है।
Delhi chalo मोर्चा पंजाब के करीब 50 किसान संगठनों का नारा है। वो एमएसपी पर ही फसल खरीदने की कानूनी गारंटी चाहते हैं। इसके लिए इन संगठनों ने दिल्ली में कूच किया है, लेकिन उन्हें हरियाणा और पंजाब से लगती सीमाओं पर ही रोक दिया गया है। किसान आंदोलनकारियों का सबसे बड़ा जमावड़ा शंभू बॉर्डर पर है। फिलहाल किसानों से सरकार आज तीसरे दौर की वार्ता करने जा रही है। ये मीटिंग आज शाम को रखी जाएगी। यदि इस मीटिंग में किसानों और सरकार के बीच सहमति बन जाती है तो फिर वो वापस लौट जाएंगे, वरना दिल्ली कूच का ऐलान फिर से हो सकता है। किसान संगठनों ने पीएम नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर मांग की है कि एमएसपी पर फसल खरीद की कानूनी गारंटी मिले। इसके अलावा किसानों के कर्ज माफ किए जाएं, 300 यूनिट तक बिजली फ्री दी जाए, फसल बीमा की बेहतर योजना बने एवं किसानों को 10,000 रुपए महीने तक की पेंशन दी जाए। गौरतलब है कि सरकार का कहना है कि 24 फसलों पर पहले ही एमएसपी में दुगने तक का इजाफा दे दिया गया है, लेकिन उस पूरी फसल खरीदी की गारंटी नहीं दी जा सकती। इससे बाजार पर बुरा असर होगा।